नमस्कार दोस्तों, आज हम देखेंगे कि पत की थिकनेस और पत कलर को कैसे चेंज कर सकते हैं। जब हम Pen Tool या Lasso Tool से पत क्रियेट करते हैं, तो उसका कलर Black या Blue ही होता है। अब अगर आप इस Black या Blue कलर को चेंज करना चाहते हैं, तो उसे आसानी से चेंज कर सकते हैं। पत की थिकनेस और पत कलर चेंज करने के लिए सबसे पहले Tools Panel पे जाके Pen Tool पे राइट क्लिक करेंगे, और यहां से Pen Tool, Freeform Pen Tool या Curvature Pen Tool इन तीनो में से कोई भी Tool को सिलेक कर देंगे। इन तीनो टूल के Options बार में ये Set Additional Pen and Path Options होता है, यहां इस Down Arrow की सिंबोल पे क्लिक करते ही, Path Options नाम का Dialog Box ओपन हो जाएगा, और यहां से पत की थिकनेस और पत कलर को चेंज कर सकते हैं, यहां से हम पत की थिकनेस 0.5 पिक्सल से 3 पिक्सल तक इंक्रीज कर सकते हैं। ज्यादा थिकनेस रखने से Selection Accuracy के साथ होने के Chances कम है, क्योंकि जब Detail में Selection करना हो, तो पत की थिकनेस Selection Area को कवर कर देगी, तो बेतर है कि इसे Default ही 1 पिक्सल रखे, यहां पे पत का Default Color Light Blue होता है, अब इस Down Arrow पे क्लिक करते ही, Drop Down Menu ओपन हो जाएगा, और यहां पे दि यह हुए Different Color में से कोई भी Color सिलेक कर सकते हैं, अब पत की थिकनेस और पत कलर को चेंज करने का दूसरा Option है, Preferences, उसके लिए Application Bar में Edit में जाना है, और यहां पे Preferences में Guides, Grid and Slices Option को सिलेक करना है, उसके साथ ही एक Preferences Name का Dialog Box ओपन हो जाएगा, अगर आप इसे कीबोड का यूज करके ओपन करना चाहते हैं, तो Ctrl प्लस के प्रेस करके Preferences Dialog Box को ओपन कर सकते हैं, और फिर Guides, Grid and Slices Option में जाना है, यहां Path Option पे जाके इस Aero पे क्लिक करते ही, Different Color Drop Down मेन्यू में देख सकेंगे, यहां से आप अपना मन चाहा Color Select कर सकते हैं, यह Color सिफ Online Display के लिए ही है, यह कहीं भी Printing में नहीं आएगा, और अगर आप पत के Color के साथ साथ उसकी थिकनेस भी Change करना चाहते हैं, तो यहां पे इस Aero पे क्लिक करने से Drop Down मेन्यू उपन होगा, जिसमें हम 0.5 पिक्सल से लेके 3 पिक्सल तक पत की थिकनेस इंक्रीज कर सकते हैं, दोस्तों गर आपको यह वीडियो अच्छा लगा है तो सब्सक्राइब करना मत बुलेगा, धन्यवाद!